दोस्तो इस वक्त की जो है सबसे बड़ी खबर आ रही है वो आ रही है वर्ल्ड कप 2019 से जहां पिर उस्तो डेल स्टेन जो है दुर्भाग्य वर्स पूरे वर्ल्ड कप से बहार हो चुके है तो क्या है पूरा माजरा उनके बदले में किस खिलारी को वीप्लेस्मेंट के तौर पर बुलाया है क्रिकेड साउथ अफरीका ने सारी बात आपको बताऊंगा इस वीडियो में लेकिन उस तो हमेशा की तरह जो है वीडियो को कर दीजिए लाइक शियर क्रिकेड की खबर पाने में रूची रखते हो तो सब्सक्राइब का बटन याद से दबा दीजिए यह जो सारा चीज था यह स्टार्ट हुआ था IPL में जहां पर RCB की टीम ने स्टेन को बुलाया था रिप्लेस्मेंट के तौर पे तो वहां पर जो है स्टेन ने काफी अच्छी गिंदवाजी की थी लेकिन दुरभाग योवर्स स्टेन को जो है शोल्डर इंजिरी का सामना करन और ये साल का जो वर्ल्ड कप है वहां से भी डेल स्टेन को कम्प्लिटली बहार होना पड़ा तो अब बात करते है डेल स्टेन वर्ल्ड कप में नहीं खेलिंगे तो उनके बदले में साओट अफ्रीका ने किस खिलारी को रिप्लेस्मेंट के तौर पे बुलाया है तो उस स्टेन की जो कमी है वो सायस से कोई भी खिलारी पूरी नहीं कर सकता स्टेन के पास जो तजूरुबा था जो एक्सपिरियंस था जो हुनर था वो सिर्फ डेल स्टेन के पास था जो आगे का सफर होने वाला है साओट अफ्रीका के लिए वो बहुत ही मुश्किल है क्योंकि अल्रेडी दो मुकाबले इनकी टीम हार चुकी है उपर से डेल स्टेन भार हो चुकी है तो मेरे साथ जो है साओट अफ्रीका जो वर्ल्लकप का सफर है सेमि फाइनल में पहुचने का उसके उपर एक बहुती बड़ी ठोस लगी है ठोकर लगी है अगर उनको यहां से सेमि फाइनल में पहुचना है तो कुछ अच्छा करिस्मा करना पड़ेगा नहीं तो फिर साओट अफ्रीका भी बहुत जल्द वर्ल्लकप से बहार हो सकती है और इस बात को जो है हम सभी को मानना पड़ेगा लेकिन खबर तो यही है कि डेल स्टेन जो है ऑफिशली पूरे वर् करना क्या है कुछ नहीं बस सब्सक्राइब करके रख लेना है तब तक के लिए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और क्रिकेट खेलते रहिए